जय श्री कृष्ण। Nayi Naveli Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए साउथ इंडियन एक डिश लाई हूँ जिसको जिसको कि हम बोलते हैं Rasam, जो कि एकदम पतला एक Soup की तरह, Soup से भी एकदम पतला होता है वो, और स्टीम चावल के साथ सर्व किया जाता है। खाने में बहुत टेस्टी और यम्मी होता है। लेकिन आज हम Rasam नहीं बना रहे हैं, हम बना रहे हैं Soupy Rasam, यानी कि वो थोड़ा गाढ़ा Soup की टाइप का होगा और आप उसको इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम में ले सकते हैं। हमने उसको अपने तरीके से बनाया है। वो टेक्निकली जो Recipe जिसको कि कहते हैं कि ये ट्रेडिशनल Recipe है, वो ट्रेडिशनल Recipe नहीं है, लेकिन हाँ उसके स्वाद से कुछ मिलता जुलता है। तो आप इसको जरूर ट्राई करके देखें। इसके अंदर अच्छे से काली मिर्ची हमने इस्तेमाल की है, साथ में किया है जीरा इस्तेमाल, जो कि आपकी इम्यूनिटी बूस्टर में बहुत काम आएगा। साथ में हम धनिया का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप इसी को Rasam बनाना चाहते हैं तो इसमें पानी का इस्तेमाल थोड़ा ज्यादा करें। मैंने इसमें पानी बहुत ज्यादा नहीं डाला है क्योंकि मैंने इसको Soup बनाया है। सबसे पहले मसाला बनाते हैं, जिसके लिए ये एक टीस्पून जीरा है, साथ में एक टीस्पून काली मिर्च है। इनको मिक्सी में ग्राइंडर में क्रश कर लेते हैं। देखिए ये क्रश कर लिया। अब इसके अंदर डाल देते हैं चार से पांच कलियां लहसुन की, साथ में ये करी पत्ते और फ्रेश हरा धनिया, ये लगभग आधा कप। इसको ग्राइंड कर लेते हैं। रेडी है आपका मसाला। दो टीस्पून ऑयल लिया है हमने एक पैन में गर्म करने के लिए। rai डाल देते हैं एक टीस्पून, जीरा हाफ टी स्पून, एक लहसुन की कली है, इसको छोटा छोटा काट लिया है मैंने, एक हरी मिर्ची काट ली है, साबुत लाल मिर्च है, इसमें डाल देते हैं हल्दी वन फोर्थ टी स्पून। और ये जो हमारा मसाला है इसको एक मिनट के लिए भून लेते हैं। एक मिनट हमने मसाला भून लिया है। अब ये हमारे पास इमली का पा, पानी है, ये इसमें पल्प भी है गाढ़ा और थोड़ा सा पतला पानी है। ये लगभग इतनी सी, यानी कि एक टेबल स्पून इमली थी जिसको मैंने भिगो के फुला लिया और उसका पानी बना लिया। ये पानी लगभग डेढ़ से दो कप है। इसको उबाल आने तक पकाते हैं। ये मिक्सी को साफ करके हाफ कप पानी और मिला रहे हैं हम इसमें। एक टीस्पून नमक डाल देते हैं। लगभग पांच मिनट इसको पकाएंगे अच्छे से।
बिल्कुल तैयार है हमारी Rasam. ये ये इम्यूनिटी बूस्टर है। इसको बंद कर देते हैं। कोल्ड cough में बहुत फायदेमंद होती है ये। लगभग पांच मिनट खौलाने के बाद इसको बंद कर देते हैं। इसको आप गरम गरम सिप करके ले सकते हैं। तैयार है गरम गरम Rasam बोलिए, Soup बोलिए, आप इसको इम्यूनिटी बूस्टर बोलिए। ये कोल्ड और cough में बहुत फायदेमंद होती है और आप Soup की तरह भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको स्टीम चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं।